आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, आज का हमारा क्वेश्चन है a pendulum oscillates 40 times in 4 seconds, find its time period and frequency. So question के अंदर आपको बोला गया कि एक pendulum जो है वो 4 सेकेंड के अंदर 40 टाइम्स यहाँ पे ऑस्किलेट करता है, तो आपको जो है उस pendulum का टाइम पीरियड और frequency यहाँ पे फाइंड करनी है। सो देखिए आंसर। सो हमारे पास frequency का जो फॉर्मूला होता है वो हमारे पास होता है frequency is equal to हमारे पास होता है number of oscillations, number of oscillations, number of oscillation divided by number of oscillation divided by time taken. ये हमारे पास फॉर्मूला होता है किसका यहाँ पे frequency का, टाइम टेकन। सो यहाँ से देखिए हमारे पास frequency जो आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, देखिए नंबर ऑफ ऑस्किलेशन आपको कितने देंगे, बोला गया ऑस्किलेट्स फोर्टी टाइम्स, ठीक है, मतलब नंबर ऑफ ऑस्किलेशन यहाँ से आप क्या हो गए फोर्टी डिवाइडेड बाई टाइम कितना लिया गया उसके द्वारा फोर सेकेंड, तो फोर सेकेंड। सो यहाँ से आपके पास frequency जो है वो कितनी आ जाएगी, वो आपके पास यहाँ से आ जाएगी टेन हर्ट्ज। या फिर जो है मैं यहाँ पे इसको यहाँ पे लिख देता हूँ frequency is equal to कितना आ जाएगा आपके पास, frequency frequency is equal to आपके पास जाएगा, देखिए फोर्टी बाई फोर कितना हो गया आपके पास यहाँ से टेन हर्ट्ज। सो ये आपके पास आ गई frequency. एंड हम जानते हैं time period is equal to हमारे पास क्या होता है one by frequency, one by frequency, frequency. So यहाँ से टाइम पीरियड कितना आ जाएगा हमारे पास वन बाई frequency, frequency कितनी आपके पास टेन हर्ट्ज की, that means time period T is equal to हमारे पास आ जाएगा यहाँ से zero point one second. Time period T is equal to हमारे पास आ जाएगा zero point one second. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।